नमस्कार दोस्तों फिर से एक नए वीडियो के साथ में मेरा नाम अर्विन कुमार है आप देख रहे हैं अर्विन इटूबर इटूब चनल को गाइस क्या है काफी देर से बारिस हो रहे है कल साम से भाई लैड भी नहीं आये थी और हमारा मुबाल जो था सुचा पड़ा हु एक कैईसा नजारा हमारे घांके खेतों का इतनी सारी दाण की फसलती है तो काफी जादा बारिस के रेम बरबाद हो गई है और दोस्तों इधर देख सकते हैं सामने कितना साला जो है तो धान सब गिर गया है तेज हवा चली है बारिस भी होई है कि यह ऑपड़े सब और सो मतन 생 whatsoever अिंगत नहीं बर्पिंदध हो गयी है किसानat काफी जयादा परेसान है डिक्तत होगी पानी नीचे भड़ा हुआ है ृतना दूरी देखेंगे तो सब्न ताझ ही हैं हमारे यहां नहीं कि खेति बाहर काफी मात्रा में की गए थी जित्रे किसान भाई थे हमारे गाऊं के सब ताज धान की खेति काफी जदा किये थे और सारा और गिर गया है यह काटने में काफी जड़ा दिककेत होगय उयद इसको सब देख सकते हैं तो अुछ कि आया और जोस्तों अब भी आ गए अपने खेद Help को को देख सकते हैं यह से सारा काल दहां सारा द्हान देख सकते हैं सब गिर गया है यह यह दो ज़य रहे हैं इसक्याएं इसक्तुषा भाई भात थी अबएव द्धान इस नदा बाइच की साम द्यार सलवी यह सब दूर तक बसुरूं सब यह सारा गधान ताज है काफी ज़्यादा नुक्कान हो गया किसानों का इधर देख सकते हैं पूरा आज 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 देख रहे हैं तो इसमें धान था तो कड़ गया था तिन दिन पहले धान कड़ गया था इसमें और यह सब सिन देख सकते हैं पूरा यह सब गिर गया है धान भाई काफी ज्यादा नुक्कान हो गया है हमारे यहां बारा वंकी जिले में इधर का सेन देख सकते हैं और यहाँ पर यह तुलसे की खेती है तुलसा लगा हुआ हुआ इसमें आवला एक खेत हमारा वहा है हो काफी दूरी पर है तो गाइस वहाँ पर hari जाना ही पाएंगे क्योंकि चाहला ज्यादा है इस चक्रोड पे और चलते हैं भी घर को चलते हैं क्या है खेतों से घूम करके आ गए हैं और अभी देख सकते हैं अपने गाउं में खड़े हुए हैं और यह मेरा च्छोटा सा ब्लोग आप को कैसा लगा अच्छा लगा हो तो नीचे कमेंड को जिए बताना और वीडियो को ज़्यादा सेकरना मिलते हैं नए वीडियो के साथ करता कि ले बाबा रस तो